तो यार Minecraft 1.20 का अपडेट आ चुका है और इसी के रिलेटेड मेरे पास है कुछ लीक्ड इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूं। तो गाइस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना।
ठीक है।
तो यार सबसे पहले क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में आता है कि क्या है वो release date Minecraft के लिए। तो यार मैं बताना चाहूँगा जो Minecraft का जो release date है वो होने वाला है नवंबर में 2022 का, और जो मेजर Minecraft live इवेंट 2022 होने वाला है वो फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर 2022 को होगा। तो यार जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है कि यार Minecraft 1.20 update का क्या नाम होगा। मतलब हर बार जब Minecraft एक नए नए एक नए नए अपग्रेड्स लेके आता है, एक नए नए updates लेके आता है, तो उसका जो नाम है हर बार चेंज होता रहता है। तो यार इस बार Minecraft 1.20 का क्या नाम होने वाला है, तो गाइस मैं बताना चाहूँगा हमारे लीक्ड इन्फॉर्मेशन से जो हमें पता चला है, इस बार कुछ मिला के छः नाम हमें मिले हैं जो इस बार Minecraft रख सकता है Minecraft 1.20 के अपडेट में। तो यार ये छः नाम मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो यार सबसे पहले जो नाम हमारे पास निकल के आता है वो है the wild update part two. Yes guys, इसका नाम है the wild update part two. ये मतलब काफ़ी अच्छा नाम है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि ये नाम आपको कैसा लगा। तो यार निकलते हैं और चलते हैं दूसरे नाम पे जो हमारे पास आता है, उसका नाम है द एंड अपडेट. यार ये नाम सुन के ना आपको ऐसा शौक लगेगा कि मतलब ये द एंड अपडेट क्यों है, मतलब ये बस एक नाम है गाइस, इसको सीरियसली <laughs> मत लेना, ये बस इसका एक नाम देने वाले Minecraft के लिए, और ये एक लीक्ड इन्फॉर्मेशन से हमें पता चली है। तो यार मतलब कंफर्म नहीं है कि यही वो नाम है या फिर इनमें से कोई और भी नाम होने वाले हैं। तो यार जो नेक्स्ट नाम हमारे पास निकल के आता है वो है फार्मिंग अपडेट। मतलब ठीक ही नाम लगता है मुझे, आपको कैसा लगता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो यार जो हमारे पास नेक्स्ट नाम है इस Minecraft 1.20 के अपडेट के लिए, उसका नाम है सवाना अपडेट। मतलब यस, सवाना मतलब आप सोच रहे होंगे आपके माइंडसेट में कि कैसे फॉरेस्ट्स, बर्ड्स और मतलब अलग-अलग आपको एनिमल्स देखने मिल सकते हैं इस अपडेट में या फिर इस Minecraft 1.20 के न्यू अपडेट में। तो यार जो हमारे पास नेक्स्ट नाम निकल के आता है वो है कॉम्बैक्ट अपडेट। यस गाइस, मतलब ये नाम सुन के ना आपको अभी थ्रिलिंग मच रहा होगा कि यार कॉम्बैक्ट है मतलब बहुत ज़रा धूम धड़ाका ये वो, मतलब यस गाइस, बट हाँ कॉम्बैक्ट अपडेट मतलब एक अच्छा नाम लगता है। तो गाइस आपको इन छः में से कौन से नाम पसंद आए मुझे फटाफट से कमेंट में ज़रूर बताना। तो यार मतलब अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो हमारे पास निकल के आता है वो है Minecraft के यार कुछ कंफर्म features बता दे तू। मतलब आप लोग सोच रहे होंगे यार तू अभी तक बस लीक लीक इन्फॉर्मेशन बता रहा है जो कि बेसिस है बस एक इन्फॉर्मेशन से और उसका कोई गारंटी नहीं। तो मुझे तू गारंटी दे कि क्या वो नेक्स्ट कंफर्म features है जो हमारे पास Minecraft 1.20 का आने वाला है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले जो हमारे पास कंफर्म फीचर आता है वो है स्पेक्टेटर मोड। तो गाइस इस मोड में ना मतलब Minecraft ने देखा कि जो ब्लॉक्स है वो अच्छे से नहीं दिख रहे हैं, या फिर आप जब स्पेक्टेटर मोड में जाते हो तो जब आप अंडरग्राउंड जाते हो तो आप देखते होंगे कि वहाँ पे जो ब्लॉक्स है वो बहुत ही स्लोली लोड हो रहे हैं या फिर लोड ही नहीं हो रहे। आप मतलब घूम रहे हो तो आपको अच्छे से ब्लॉक्स दिखते नहीं है, क्योंकि आप नीचे जाते हो कुछ देखने के लिए डायमंड मतलब और लावाज वाटर और मतलब कहाँ कहाँ आपको क्या क्या कौन से मॉब्स मिलेंगे, या फिर आपको नेदरलैंड में जाना होगा ऐसे चीज़ें देखने के लिए, मतलब वो आप देखने जाते हो। तो यार इस बार डेवलपर्स ना Minecraft के वो इस चीज़ पे काम कर रहे हैं और ये मोड बहुत ज़्यादा अच्छा लेके जाने वाले Minecraft बेडरॉक बताना चाहूँगा आपको। तो यार ये थी वो फर्स्ट कंफर्म फीचर। तो नेक्स्ट जो कंफर्म फीचर हमारे पास निकल के आती है कि जो मॉब स्पॉनिंग होते थे नेदरलैंड में या फिर नेदर पोर्टल में वो नहीं होंगे। यस गाइस, ये एक ये न्यूज़ सुन के आपको एक खुशी हो रही है क्योंकि यार मतलब अच्छा हो गया नेदर पोर्टल में ना अब ये मॉब स्पॉनिंग नहीं होंगे, क्योंकि यार मतलब हमारे पास जो कंफर्म न्यूज़ निकल के आती है Minecraft 1.19 में प्री रिलीज जो नोट आई थी हमारे पास, उसमें कहा था कि जो डेवलपर्स है वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हैं मतलब ये मेथड को लाने के लिए कि जो मॉब स्पॉन हो रहे हैं ना मतलब नेदर पोर्टल में वो ना आए। तो इसी Minecraft 1.20 में हम देख सकते हैं कि जो मॉब्स है वो स्पॉन नहीं होंगे नेदर पोर्टल में, और अगर स्पॉन गलती से हो भी गए तो वो एक अलग डायमेंशन में चले जाएंगे एकदम से फटाफट से, और वो आपके लैंड पे नहीं आएंगे। और ये जो माइनर फिक्स होने वाला है ये बहुत ज़्यादा अच्छा फिक्सिंग है, और जो पॉसिबिलिटी आपके सेफर नीदरलैंड्स और बेसेस जो आप बनाने वाले हैं नीदरलैंड में वो काफ़ी अच्छे से बढ़ जाते हैं। तो यार नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास निकल के आता है, पोटेंशियल इन्वेंट्री अपडेट का क्या सीन है यार, तू चक्कर बता दिया इन्वेंट्री का कुछ। तो यार मैं बताना चाहूँगा इस बार Minecraft अपडेट करने वाला है इन्वेंट्री को। यस मतलब Minecraft जो है ना वो अपने यूआई को ईजियर करेगा और नेविगेट करेगा अपने और features ऐड करने के लिए गेम इन्वेंट्री के लिए। तो यार ये बहुत ही ज़्यादा सही आइडिया लगता है, आपको कैसा लगता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो यार नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास निकल के आता है, भाई मतलब इतना सब तो अच्छा अच्छा बता दिया, अभी तू ये बता बायोम में क्या आएगा, बायोम्स में। यस तो यार मैं बताना चाहूँगा हमारे पास बायोम में Minecraft 1.22 के लिए जो स्पेक्यूलेटेड है अभी भी, मतलब एक हाँ आप बोल सकते हो कि आ भी सकता है। तो यार मैं बताना चाहूँगा हमारे पास सबसे पहले बायोम जो निकल के आता है वो है डेजर्ट बायोम। तो यार ये जो डेजर्ट बायोम है ना इसमें आप लोगों को देखने को मिल सकता है पाम ट्रीज, मेयर कैट्स और पॉसिबली आपको ओएसएस भी देखने को मिल सकता है रिवैम्प्ड वर्जन में। यस रिवैम्प्ड वर्जन में। और हम एक्सपेक्ट भी कर सकते हैं कि कोई न्यू वेरिएंट जैसे कैक्टस के डेजर्ट बायोम में हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि डेवलपर्स ने हमें एक ग्रीन सिग्नल दे दिया कि हाँ ये आइडिया एग्जिस्ट करने वाला है Minecraft 1.20 के ये बायोम में। तो यार जो हमारे पास नेक्स्ट बायोम है वो है सवाना बायोम। मतलब ये जो बायोम है ना वो एक लॉस्ट हो गया था, क्योंकि ये मतलब जब वोट किया गया था तब ये इसको इतना अच्छे से वोट नहीं मिला था, तो इसी की वजह से ये बायोम मतलब घूम गया था 2018 में। तो यार इस बार पॉसिबिलिटी है कि जो डेवलपर्स है वो इस बायोम को अपडेट करें और डिसाइड कर रहे हैं कि ये वाले Minecraft के अपडेट में हम इसको ज़रूर से लॉन्च करें। मतलब मैन डेजर्ट या फिर एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम डेजर्ट को या फिर इस बायोम को। तो हम ये भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं हमारे पास रिवैम्प्ड Minecraft आ सकता है 1.20 के अपडेट में और हमें देखने को मिल सकता है सेवन अपडेट में बाओबाब ट्री और डिकम्पोजिंग प्लांट्स, उसके साथ ही टर्माइट्स और और एक अच्छा सा एनिमल मैं बताना चाहूँगा जो देखने को मिल सकता है सवाना बायो में, वो है ऑस्ट्रिचेस। यस गाइस, ऑस्ट्रिचेस मतलब आप जब हॉर्स को राइड करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आता होगा। तो यार जब इस बार आप ऑस्ट्रिचेस राइड करोगे तो मुझे ज़रूर बताना कि आपको कैसा फीलिंग आएगा। अगर ये बायोम इस बारी के वोट में हम जीत जाते हैं तो ये बायोम हमें देखने को मिल सकता है Minecraft के 1.20 के वर्जन में। तो यार एक और नेक्स्ट बायोम जो हमारे पास आता है वो है बैडलैंड्स बायोम। मतलब ये जो बायोम है ना वो हमें देखने को मिल सकता है इस बायोम में एक टम्बल वीड्स, नए कैक्टस और some loot stealing vultures. Yes guys, loot stealing vultures. मतलब इंटरेस्टिंगली हम देखना चाहेंगे ना, इस वल्चर्स को ऐसा बनाया गया है कि ये आइटम पिकिंग मैकेनिक से काम करते हैं। मतलब इनको आइटम पिक करने का बहुत ही ज़्यादा शौक है और इनको एक और मतलब इनका डिसएडवांटेज है कि इनको वो रिटर्न करने में मतलब हिचकिचाते हैं। जो प्लेयर्स का वो आइटम चुरा के लेके आए हैं वो फिर से वो नहीं देना चाहते उस प्लेयर के लिए। और यहाँ पे आपको फाइट देखने को मिल सकती है एक प्लेयर में और एक वल्चर में, क्योंकि उस प्लेयर को उसका अपना भी लूट जो वल्चर लेके बैठा है उसको ग्रैब करने के लिए, और एलआई भी उसके साथ वो हो सकता है। तो यार हमारे पास एक लास्ट बायोम है, वो है बर्च फॉरेस्ट बायोम। तो यार इसमें ना हमें एक नए प्लांट्स देखने को मिल सकते हैं, लंबे लंबे टॉल ट्रीज देखने को मिल सकते हैं, साथ में ट्री मशरूम, और आपको इसमें देखने को मिल सकता है हॉलो वुड भी। तो यार हमारे पास एक और एक्साइटिंग सा क्वेश्चन आता है भाई हमारे दिमाग में, यार तूने तो सब बता दिया, बायोम हो गया, क्या नाम होगा, क्या release date होने वाला है, तो ये जल्दी से फटाफट से बता दे कि ये Minecraft 1.20 के मोड में हमें कौन से मॉब्स देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस मैं बताना चाहूँगा मॉब्स के बारे में ना यार बहुत ही ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है। मतलब आपको देखने को मिल सकता है fire flies. Yes guys, fire flies आपको देखने को मिल सकता है, जो कि वाइल्ड अपडेट में अनाउंस किया गया था Minecraft के टीम से। तो यार हमारे पास नेक्स्ट मॉब जो देखने को मिलता है वो है वल्चर्स। तो यार ये भी ना आपको वोट से जीत कर इसको लेके आना पड़ेगा और ये आपको बायोम वोट में देखने को मिल सकता है। और इस वोट में ना आप अगर चाहो तो वल्चर्स को लेके आ सकते हो। तो यार जो नेक्स्ट हमारे पास मॉब आता है वो है ऑस्ट्रिचेस। गाइस यस, हमारे पास जो नेक्स्ट आता है मॉब वो है ऑस्ट्रिचेस, और ये भी आपको चूज़ करने को मिल सकता है बायोम में। जब बायोम की सिलेक्शन चल रही होगी तब आपको सिलेक्ट करना होगा कि कौन से आपको मॉब्स चाहिए। तो यार हमारे पास एक सेकेंड लास्ट मॉब बचता है, वो है मेयर कैट्स, और ये भी आपको चूज़ करना है Minecraft के टू 18 के बायोम वर्जन में। तो last but not the least mob हमारे पास जो आता है वो है टर्माइट्स। यस गाइस, हमारे पास आता है टर्माइट्स और ये भी आपको चूज़ करने को मिल सकता है कि आपको कौन सा मॉब चाहिए या नहीं, ये आप चूज़ करने वाले हो, जो कि प्लेस होने वाला है लाइव इवेंट में और वो है फिफ्टींथ अक्टूबर को। यार मतलब हाँ ठीक है, और वो भी बहुत ही ज़्यादा सही होने वाला है। तो गाइस ये पांच मॉब्स आपको देखने को मिल सकता है इस Minecraft 1.20 के वर्जन में। तो यार इसमें से आपको कौन सा मॉब चाहिए मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो यार एक आखिरी क्वेश्चन जो हमारे पास आता है, Minecraft Mob vote जो 2022 है उसमें हमें कौन से और अलग से एक रेयर एनिमल्स देखने को मिल सकता है। तो यार इधर हमारे पास तीन अलग तरीके के मॉब निकल के आते हैं। सबसे पहले जो इनमें से है वो है Sniffer. यस गाइस, Sniffer एक रेयर डायनासोर है और वो मतलब एक रेयर डायनासोर मॉब है जो आप स्पॉन भी कर सकते हो एग्स से और वो आपको मिल सकते हैं ओवर वर्ल्ड के ओशन में Minecraft के, ठीक है। तो जो स्निफर्स है वो डिग्स करते हैं एंशिएंट सीड्स को और वो और मदद भी कर सकते हैं प्लेयर्स को मतलब रेयर प्लांट्स ग्रो करने के लिए। और इसी के साथ साथ आपको देखने को मिल सकता है ये जो मॉब है ये आप वोट करके लेके आ सकते हो और ये मॉब खुद से ब्रीड करता है और इसके साथ आपको देखने को मिल सकता है एक cute baby variant. Yes guys, sniffer खुद ब्रीड करता है और उसी के बाद ये आपको क्यूट बेबी वेरिएंट दे सकता है। तो यार जो नेक्स्ट मॉब हमारे पास आता है इस मॉब वोट में वो है रास्कल। <laughs> गाइस नाम जैसा नाम वैसा काम ऐसा नहीं है। इसमें आपको ये रास्कल जो है वो एक फ्रेंडली Minecraft मॉब है जो आपको मिल सकता है केव्स में। और सबसे सही बात मुझे इस मॉब की लगती है कि ये, ये आपके साथ खेलेगा hide and seek. Yes guys, इसको पसंद है हाइड एंड सीक खेलना प्लेयर्स के साथ। और अगर आपको ये रास्कल तीन बार मिल जाता है तो ये आपको गिफ्ट करने वाला है rare items rewards as a rewards. तो यार ये बहुत ही सही मॉब है और ये ना ईजीएस्ट वे है आपको एन्चेंटेड गियर्स दिलाने का गेम में। तो गाइस जैसा नाम मैंने बोला था, जैसा नाम है वैसा काम नहीं। तो यार ये बहुत ही ज़्यादा मॉब मुझे सही लगता है, मतलब पर्सनली ना मैं बताना चाहूँ कि एक रास्कल मेरे को बहुत ही ज़्यादा सही लगा था। तो यार लास्ट चीज़ के पास हम बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है वो लास्ट चीज़ जो हमें मॉब वोट में देखने को मिल सकती है मॉब्स में। तो वो है tough golem. Yes guys, tough golem मतलब इसको ना लड़ना पसंद नहीं है, जैसा नाम है बट वही जैसा नाम वैसा काम नहीं है इसका भी। टफ गोलम हमको सुनने को लगता है कि टफ गोलम है मतलब बहुत ही ज़्यादा फाइटिंग होगा इसमें, बहुत ज़्यादा सही सही एकदम चीज़ें होंगी, बट ऐसा कुछ नहीं यार। I am sorry guys, मैं आपको मूड ऑफ नहीं करना चाहता था, बट बताना चाहूँगा कि जो टफ गोलम है उसको फाइट करने का मज़ा नहीं है, या फिर वो हॉस्टाइल नहीं है उतना जितना बाकी मॉब्स है।
तो मतलब इस मतलब तो फिर आप पूछ रहे होंगे कि यार इसको फाइट करने की ज़रूरत नहीं, तो इसको क्या पसंद है? तो यार मैं बताना चाहूँगा इसको फाइट करने की जगह ये मोस्टली स्टे करता है स्लीपिंग स्टैचू में। यस गाइस, इसको सोना बहुत पसंद है। तो यार ये आपको स्लीपिंग स्टैचू में दिख जाएगा और अगर वो गलती से गलती से वो जाग जाते हैं, क्योंकि उसमें ना वो अनडिस्क्लोज्ड मैकेनिक ऐसा सेट किया गया है, जैसे वल्चर्स में सेट किया गया है कि वो मतलब चुराएगा प्लेयर्स के लूट, एपिक लूट्स, तो वैसे ही जो टफ गोलम है उसको वैसा मैकेनिक दिया गया है कि वो सोएगा और अगर वो जाग जाता है तो वो कोई लड़ेगा वेड़ेगा नहीं, वो बस आपके जो ड्रॉप्ड आइटम्स है या फिर उसको कोई आइटम दिख जाता है तो वो उठा के अपने साथ अपने जेब में रख लेगा और उसके बाद रैंडमली वॉक करता रहेगा यहाँ वहाँ और फिर से चला जाएगा सोने के लिए।
समझ गया।
तो गाइस आखिर मैं यही बताना चाहूँगा कि यही थे वो सारे कंफर्म्ड leaked news जो हमें मिले थे Minecraft 1.20 के अपडेट के लिए। तो यार इनमें से आपको कौन सी चीज़ चाहिए, कौन सा बायोम चाहिए, कौन सा आपको मॉब चाहिए, कौन सा नाम चाहिए और सबसे इम्पोर्टेंट तो क्या चीज़ चाहिए मुझे वो कमेंट में ज़रूर बताना गाइस। तो आज के लिए इतना ही इसी वीडियो के साथ, मिलते हैं अगले Minecraft के वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।
Go on a new adventure.